हिजड़े लोग हैं, कमजोर लोग हैं, जो लोग लोकतंत्र में लाठी और पत्थर और गोली से आवाज को दबाना चाहते हैं। Upendra Kushwaha कोई साधारण व्यक्ति नहीं है जिनको आप जबरदस्ती जो है से उनकी आवाज को बंद कर दीजिएगा, वो बंद होने वाली आवाज नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर बड़ा हमला बोला और उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि मुझे संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बनाने के नाम पर झुनझुना थमाया गया, साथ ही साथ एमएलसी बनाने के नाम पर लॉलीपॉप थमाया गया। और वहीं आपको बता दें कि जब Upendra Kushwaha कल बक्सर से पटना लौट रहे थे तो उनके काफिले पर हमला भी हुआ था। इसी को लेकर जब आज हमने बीजेपी के प्रवक्ता prem ranjan patel से बात की तो उन्होंने एक बड़ा बयान दे दिया है और क्या कुछ कह रहे हैं पहले आप वो सुने।
आ, उन्होंने पार्टी के अंदर की बात को उठाई है। जिस प्रकार से Upendra Kushwaha को पर कहा जा रहा था कि मैंने लाकर सम्मान दिया, तो Upendra Kushwaha जी कोई छोटे नेता नहीं है। Upendra Kushwaha जी चारों सदनों के सदस्य रह चुके हैं। Upendra Kushwaha जी केंद्र सरकार में मंत्री रहे हैं, बिहार में प्रतिपक्ष के नेता रहे हैं। तो Upendra Kushwaha जी का बड़ा कद है और उनको अगर लाए हैं तो ला करके उचित सम्मान देना चाहिए था। लेकिन ठीक उन्होंने कहा कि केवल संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बनाकर करके कोई अधिकार नहीं देना, वो सम्मान नहीं होता है। इसलिए Upendra Kushwaha जी ने पार्टी के अंदर जो एक छत्र राज चल रहा था या चल रहा है, केवल दो व्यक्ति, एक निर्णय करने वाले, दूसरा इंप्लीमेंट करने वाले व्यक्ति है, वो तो पार्टी है नहीं, व्यक्तिवादी पार्टी है। और उस पार्टी में ला करके Upendra Kushwaha जी को केवल झुनझुन्ना थमा दिया गया। इसी बात को तो उन्होंने कहा है, तो कोई गलत बात उन्होंने नहीं कहा है। जब 1990 में बिहार में जनता दल की सरकार बनी थी, उस सरकार में नीतीश कुमार हिस्सेदारी मांग रहे थे। उसी हिस्सेदारी को लेकर करके 12 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को पटना के गांधी मैदान में कुर्मी चेतना महारैली हुई थी और उसके बाद समता पार्टी का गठन हुआ था। उस समय से Upendra Kushwaha जी उस पार्टी के अंदर में थे और लगातार पार्टी के काम को कर रहे थे। तो इसलिए उन्होंने कहा कि मैं वही हिस्सेदारी मांग रहा हूं, हमारा भी योगदान है समता पार्टी से लेकर के जदयू तक के बनाने में। और सही बात है कि आज जो हिस्सेदारी लालू से अलग लेकर करके लव कुश अति पिछड़ा वर्ग के लोगों ने एक ताकत बनाई थी, वो ताकत आज धीरे धीरे कमजोर होता जा रहा है। वो ताकत आज हाशिए पर चला गया है। वो ताकत अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है। उसी की बात उपेन्द्र कुशवाहा कर रहे हैं।
लेकिन आरजेडी तो कह रही है कि आप लोग के सह पे इस तरह का बयान उन्होंने दिया है, हिस्सेदारी किस चीज की?
पार्टी के, उनके पार्टी के उनका मामला है, ये भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ मामला नहीं है। भारतीय जनता पार्टी सबको का सम्मान करती है और सबको साथ लेके चलने का काम करती है। नीतीश कुमार जी ने भारतीय जनता पार्टी को धोखा देने का काम किया, नरेंद्र मोदी के साथ उन्होंने धोखा देने का काम किया और बिहार की आम आवाम को धोखा देने का काम किया। इस बात को उपेन्द्र कुशवाहा जी लगातार उठा रहे हैं और उन्होंने कहा कि राजद के साथ क्या डील हुआ है यह सार्वजनिक कीजिए। जिस प्रकार से बातें आ रही है कि नीतीश को हटा करके के और तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बनेंगे, उनके नेता कह रहे हैं लंगड़ई सरकार है और सीधी सरकार हम बनाएंगे बहुत जल्द। तो बताइए कि आखिर क्या बातें होकर करके गठबंधन हुआ था, यही तो उपेन्द्र कुशवाहा जी बोल रहे हैं।
और उनके काफिले पर कल हमला भी हुआ था।
ये हिजड़े लोग हैं, कमजोर लोग हैं, जो लोग लोकतंत्र में लाठी और पत्थर और गोली से आवाज को दबाना चाहते हैं। उपेन्द्र कुशवाहा कोई साधारण व्यक्ति नहीं है जिनको आप जबरदस्ती जो है से उनकी आवाज को बंद कर दीजिएगा, वो बंद होने वाली आवाज नहीं है।
तो आपने साफ तौर पे सुना, बीजेपी के प्रवक्ता prem ranjan patel का कहना है कि वो लोग हिजरे हैं और कमजोर हैं जिन्होंने उपेन्द्र कुशवाहा के काफिले पर हमला करवाया है। तो कहीं ना कहीं बीजेपी जो है वो अब उपेन्द्र कुशवाहा के समर्थन में उतर चुकी है। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।